गुड मॉर्निंग साथियों। साथियों जल्दी से हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जो साथी नए होंगे, क्योंकि आज के वीडियो में हम जो चीज़ें बताने जा रहे हैं शायद आपके लिए ये अवसर अगर चूक गया तो जीवन भर पछताते रह जाओगे। जी हाँ साथियों, छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती जितने भी सहायक शिक्षक के साथी हैं उनके लिए क्या रणनीति होनी चाहिए अंतिम तीस दिन में, हम इसी पर चर्चा आज के इस सेशन में करने वाले हैं। काफ़ी सारे साथी बात करते हैं हमसे, कमेंट में पूछते हैं कि सर कैसे तैयारी करें, टाइम बहुत कम बचा है। देखिए साथियों, इसके लिए आपकी टाइम टेबल क्या होनी चाहिए, आज ही आप ये रणनीति अपनाएं। चलिए बात करें, हम सीधे वीडियो की बात हम करते हैं, सहायक शिक्षक की हम बात करते हैं। सबसे पहले तो हम बात कर लें कि इस जो तीस दिन है, अब इस तीस दिन में आपको करना क्या है। तो आपके पास विभिन्न सात विषयों की सब्जेक्ट है जिस पर आपको इन्हीं दिवसों में पढ़ाई करनी है। तो अब आपकी रणनीति क्या होगी, आप बाल विकास के लिए सिर्फ तीन दिन का समय दीजिए। हिंदी विषय आप पढ़ रहे हैं, हिंदी ग्रामर प्लस शिक्षण शास्त्र दोनों की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, तो दोनों के लिए आप सिर्फ दो दिन का समय दें। अंग्रेजी के लिए आप दो दिन का समय दें, इसमें शिक्षण शास्त्र भी शामिल है। गणित की जब हम बात करते हैं साथियों, तो कम से कम आपको इसको पाँच दिन में पूरा कंप्लीट कर लेना है। यदि आपको लगता है कि ऊपर के जो विषय है जैसे बाल विकास को आप दो दिन में कर लेंगे, तो गणित में और आप उसका एक दिन इसमें आप डाल सकते हो, ठीक है। पर्यावरण की मैं बात कर लूँ, पाँच दिन आप समय दे दीजिए, कंप्यूटर में दो दिन और सामान्य ज्ञान चार दिन। अब यहाँ लोगों के मन में सवाल ये बनता है कि सर मैं सामान्य ज्ञान में चार दिन क्यों दूं, केवल दस नंबर का प्रश्न है। तो आप देखेंगे साथियों, सामान्य जो ज्ञान है विशाल है, जिसमें आपको इतिहास भी पढ़ना पड़ेगा, नागरिक शास्त्र भी पढ़ना पड़ेगा, संविधान भी पढ़ना पड़ेगा, छत्तीसगढ़ का इतिहास, छत्तीसगढ़ का भूगोल, जितने भी चीज़ें हैं इस टॉपिक में वो तमाम चीज़ें आपको सामाजिक विज्ञान या सामान्य ज्ञान के अंतर्गत आपको पढ़ना पड़ेगा। यदि मैं इनके लिए टोटल दिन की मैं यहाँ पर भी आपको बता दिया हूँ, तेईस दिन की रणनीति जिसमें आप सभी विषयों को एक बार अच्छे से फिर से पढ़ लेंगे। उसके बाद में आपका ये क्या हो जाएगा, आपका रिवाइज हो जाएगा, ठीक है, ये आपका रिवीजन हो जाएगा। जैसे ही आपका साथियों ये रिवीजन होगा, अब आपको क्या करना है, अब आपको प्रैक्टिस सेट लगाना है, ठीक है। प्रैक्टिस सेट लगाना है मतलब अब आपको प्रश्न पेपर का नमूना एक सौ जो पचास प्रश्न का बना हुआ है, जो हमने बिल्कुल आप सभी साथी परचेस कर लिए होंगे या मार्केट से भी आप परचेस कर लेंगे, लेकिन याद रखना आपके सिलेबस से मैच खाने चाहिए। अब आप प्रैक्टिस सेट लगाइए, पाँच प्रैक्टिस यहाँ पर आप लगाइए, दस प्रैक्टिस ऑलरेडी आपको मिलता है, पाँच प्रैक्टिस लगाइए, सॉल्व करने के बाद आप आंसर का मिलान कीजिए, आपका कितना बनता है। मान लीजिए आप 150 में 90 मार्क्स लाए हैं, ठीक है। अब आप चेक कीजिए कौन सा वो विषय है जिसमें आपने अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया, आपकी यहां पर कमजोरी पता चली, ठीक है। प्रैक्टिस सेट आपने लगाया दो दिन, आपको कमजोर विषय पता चल गया। अब फिर से आप उन्हीं कमजोर विषयों पर बैठ जाना है जो विषय आपके लिए कमजोर है। अब मान लीजिए आप 90 नंबर ला रहे हैं तो जाहिर सी बात है सभी विषय तो कमजोर होंगे नहीं, एक या दो विषय कमजोर होंगे। अब इन्हीं एक या दो विषय के लिए फिर से आप पढ़ाई में बैठ जाइए जो कमजोर है उस विषय को। अंतिम दो दिन, अब शेष बचे हुए यहां तेईस दिन में कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। फिर आप यहां पर फिर से चार दिन के अंदर <clears throat> आप सिर्फ दो दिन यहां प्रैक्टिस में लगा रहे हो, तेईस दो पच्चीस हो गया। अब पांच दिन आपका जो बचा है फिर से आप उसमें तीन दिन अपनी पढ़ाई जिस विषय में आपने कमजोर बना रखा है या आपका जो विषय कमजोर है उस पर आप मेहनत करो। उसके बाद बचे दो दिन फिर से आप सभी विषय को रिवाइज कर लीजिए। लास्ट में याद रखना जो प्रैक्टिस है आप दस प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है, लेकिन लास्ट में प्रैक्टिस सेट नहीं करना है भाई आपको, मैं बता देता हूं, मैं इसलिए आपको बता देता हूं, जो साथी परीक्षा के पहले ही दिन प्रैक्टिस करेगा उसके मन में निगेटिविटी आ जाती है, अरे मेरा तो डेढ़ सौ में अस्सी नंबर ही जा रहा है, कैसे मेरा हो पाएगा। अब वो निगेटिविटी के साथ में वो जब एग्जाम हॉल में बैठेगा साथियों तो अब वो क्या कर पाएगा बताइए। इसलिए मैं बता रहा हूं, कह रहा हूं सभी साथियों को बिल्कुल गौर से सुने।
आप समय सप्ताह दिन 10 दिन बचा है तो प्रैक्टिस सेट लगाइए, या अभी आपकी तैयारी पूरी है तो आज भी आप प्रैक्टिस सेट लगा सकते हो। लेकिन याद रखना, पेपर के एक दिन पहले आपको प्रैक्टिस सेट नहीं लगाना है। आप निगेटिविटी को ना पालें, ठीक है। तो ये आपकी रणनीति है। अंतिम फिर से दो दिन में आप सभी विषयों के, जो सात विषय आपके सहायक शिक्षक के हैं, सभी विषयों को फिर से रिवाइज कर लेंगे, ठीक है। ये आपकी रणनीति है टाइम टेबल की। अब मैं बात करूं कौन से टॉपिक पर क्या पढ़ना है, यह भी महत्वपूर्ण सवाल है। आप केवल और केवल उसी टॉपिक पर फोकस करेंगे। चलिए, मैंने कहा सहायक शिक्षक में हमें पढ़ना क्या है। अभी तो हमको टाइम टेबल की रणनीति पता चल गई साथियों। अब हमको पढ़ना क्या है, हम विषयवार चर्चा करें। देखो, मैं बात कर रहा हूं बाल विकास की, ठीक है, और बिल्कुल वो चीज हमारे नोट्स में आपको मिलेगी, ठीक है ना। हमने बिल्कुल की पॉइंट इंपॉर्टेंट बिंदुओं को ही रखा है। देखिए, हम बात कर रहे हैं बाल विकास में, आप वृद्धि और विकास को पढ़ लेंगे भैया, वृद्धि और विकास को पढ़ लेंगे एक बार, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। विकास से जुड़ा प्रश्न आपका बनेगा। विकास की अवस्थाओं में आपका आएंगे रॉस महोदय के अनुसार, और विकास की जो अवस्थाएं हैं, ठीक है, जीन पियाजे, ये तमाम पढ़ लेंगे। गर्भावस्था, शैशवावस्था, प्रारंभिक, उत्तर बाल्यावस्था, किशोरावस्था, इन अवस्थाओं की विशेषताओं को आप पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट। क्लियर है? <coughs> विशेषताओं को पढ़ लेंगे। उसके बाद विकास के अंतर्गत प्रकृति और पोषण, जिन्हें अनुवांशिकी एवं वातावरण कहते हैं, उस टॉपिक को आप बिल्कुल पढ़ लेंगे भाई। अब बाल विकास की सांस्कृतिक पृष्ठभूमि में विकास को प्रभावित करने वाले जो कारक है उस पर थोड़ा सा आप प्रकाश डालेंगे, लेकिन ये जो मैं प्रमुख बिंदु बोल रहा हूं उसको पढ़ लेंगे, ठीक है। विकास के ये जो इकाई एक की मैं बात किया, विकास के पहलू पर जब मैं आता हूं साथियों, इस पर आपको क्या पढ़ना है, तो विकास के सिद्धांत को आप देख लेंगे अच्छे से, ठीक है। उसके बाद में देख लेंगे यहां पर सूक्ष्म एवं स्थूल क्रियात्मक कौशल, दो प्रकार के क्रियात्मक कौशल हैं, सूक्ष्म एवं स्थूल। यहां से आपका प्रश्न बना भी है, इसको आप बिल्कुल अच्छे से देख लेंगे, ठीक है। इसके अलावा देखो इसमें वायगोत्स्की, जीन पियाजे, ठीक है, वाइगोत्स्की जिन जितने भी सिद्धांत देने वाले हैं, सिद्धांत दाता है, उनको तो आप बिल्कुल रट के जाना भाई, उसी से जुड़ा हुआ आपके प्रश्न बनेंगे। उसके बाद आप देख लेंगे समाजीकरण, यहां से भी आपका प्रश्न बनता है। समाजीकरण को भी आप एक बार अच्छे से रिकॉल लेंगे। सीखना या अधिगम को भी आप एक बार अच्छे से देख लेंगे, उसकी परिभाषाओं पर विशेषकर। उसके बाद <clears throat> स्कीम और स्कीमा की परिभाषा समझेंगे, सम्मिलन, समायोजन, व्यवस्थापन और संतुलनीकरण, ये जो चार पांच परिभाषा है इससे जुड़ा एक प्रश्न मिलेगा आपको, तो इन प्रश्नों को भी आप एक बार देख लेंगे साथियों। ठीक है, उसके बाद में देखेंगे आप यहां इसके फोल्डिंग को अच्छे से देखेंगे। रचनावाद सीखने के जो सिद्धांत है, मॉडल है, तीन मॉडल होता है, उसको आप बेहतर देख लेंगे अच्छे से। अब बच्चा एक यहां पर देखेंगे शिक्षक, इसमें शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 देख लेंगे, आरटी, ठीक है, राइट टू एजुकेशन देख लेंगे, एनईपी देख लेंगे 2020, national edu-, new education policy NEP 2020 देख लेंगे, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 86 भी देख लेंगे भाई यहां से। ठीक है, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों में आप देख लेंगे क्षति, अपंगता और अक्षमता से क्या समझते हैं। <coughs> ठीक है, यहां से जरूरी है आपको अधिनियम, मैंने बोला शिक्षा के अधिकार अधिनियम पर आपको फोकस, ये प्रमुख चीजें हैं जिस पर आपको मेहनत करना है भाई। ठीक है, यहां से ये चीजें जितने भी सिद्धांत एकदम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हमने ऑलरेडी नोट्स में डाल रखा है साथियों, इस चीज को आप चाहें तो बिल्कुल नोट्स खरीद पाएंगे हमारा double eight three nine seven three double zero nine two, इस नंबर पर आप बिल्कुल मैसेज करेंगे भाई, व्हाट्सअप करेंगे इस नंबर पर, और आप जो भी नोट्स खरीदना चाहते हैं वो ले सकते हैं। ठीक है, <coughs> ये तो रहा बाल विकास। हिंदी की मैं बात करूं साथियों, यहां पर स्वर व्यंजन आप बिल्कुल देख लीजिए, लिंग वचन वर्तनी से संबंधित त्रुटि आपके एग्जाम में आते हैं, शब्द विचार से भी जुड़ा। देखिए यहां पर मैं बात करूं ग्रामर पोर्शन की, तो कोई भी प्रश्न आपके परीक्षा में आ सकते हैं, इसमें कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं कह सकते। हिंदी में कहीं से भी आपके ग्रामर उठा के पूछ देता, महत्वपूर्ण टॉपिक नहीं है भाई। मूल्यांकन को भी अच्छे से एक बार हिंदी में देख लेंगे। अंग्रेजी में बा-, बात करूं तो यहां पर 15 नंबर के जो शिक्षण शास्त्र है जिसमें आपको 9 बिंदु मिलने वाले हैं, 9 टॉपिक से यहां 15 प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे।
ठीक है, इसको तो बिल्कुल आप कॉन्सेप्ट क्लियर रखें। हमने शिक्षण शास्त्र अंग्रेजी के हिंदी में बिल्कुल अवेलेबल करवाया हुआ है नोट्स में, हिंदी आप अच्छे से समझ सकते हैं, यहां से आप ले सकते हैं और अच्छे से तैयारी। अनसीन पैसेज की यहाँ पर बात आती है, बहुत सारे साथी सर इसके लिए मैं क्या करूं बोलते हैं, ठीक है, तो आप इसके लिए प्रैक्टिस ही कीजिए, ठीक है, practice make man perfect, practice ही जो है इंसान को सफल बनाता है, पूर्ण बनाता है, ठीक है, तो प्रैक्टिस ही जरूरी है भाई इंग्लिश में, चाहे शिक्षण शास्त्र की बात करें या किसी भी की बात करें। यहाँ पर गणित की जब मैं बात करूं, गणित की प्रकृति में <coughs> गणितीय विचार तीन तरह से विकसित होते हैं, इसको आप याद रख लेंगे। विशिष्टीकरण, व्याप्तिकरण भी, आगमन, निगमन, संश्लेषण, विश्लेषण, ये जो छोटी-छोटी परिभाषा है उसको आप याद रखें, यहां से बनता है। गणित के कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांत देने वाले हैं शिक्षण शास्त्र में, वो आप बिल्कुल याद रख लो, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई। हमने इसके लिए एक मैराथन वीडियो भी डेढ़ घंटे का डाला हुआ है, हर वो चीज आपको वहां से मिल जाएंगी, तो उसको भी आप देख सकते हो, ठीक है। गणित में तो आपको सबको देखना पड़ेगा, कहीं से भी आपके क्वेश्चंस बन जाते हैं, इसमें कोई विशेष टॉपिक नहीं निकाल सकते प्रश्न के लिए, ठीक है, याद रखेंगे। बात करें हम पर्यावरण की, तो पर्यावरण के घटकों को आप एक बार अच्छे से देख लेंगे। बच्चे पर्यावरण के प्रति क्या रुचि रखते हैं, उनकी सोच क्या है, इस पर भी आपको अच्छे से ध्यान देना पड़ेगा। ये केवल थ्योरी है, पर्यावरण में आपको सिर्फ समझ के आधार पर हल करना होता है। यहाँ एक चीज मैं और बता दूं, पाठ्यक्रम, शिक्षाक्रम, पाठ्यचर्या किसको क्या बोलते हैं, ये परिभाषा आपका क्लियर होना चाहिए, ठीक है। और अगर ये आपको पता ही नहीं है तो भाई आपके लिए बहुत दुविधाजनक स्थिति है, ठीक है। उसके बाद यहां पर आपका नक्शा, चित्र इत्यादि के बारे में भी आपके शिक्षक भर्ती में आ सकते हैं क्वेश्चंस, आप बिल्कुल देख लेंगे। मूल्यांकन से जुड़ा प्रश्न तो सभी बिंदुओं का प्रमुख है, प्रोजेक्ट, सर्वे, भ्रमण, ये तमाम चीजें इससे जुड़े हुए प्रश्न आपको देखने को पर्यावरण में मिलेंगे ही, ठीक है। तो हमने पर्यावरण को काफी अच्छे से डिजाइन किया हुआ है, आप देख पा रहे होंगे जब जो साथी नोट्स खरीदे होंगे तो आप बिल्कुल वहां से ले सकते हैं। परिवार में एकल परिवार, संयुक्त परिवार और सामाजिक बुराइयों को भी आप बिल्कुल देख लेंगे भाई, काफी अच्छे से हमने इसको कर रखा है।
ठीक है, सबसे ज्यादा अगर मैं इंपॉर्टेंट कहूं तो ये जो परिवार वाला टॉपिक है ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहां से आपके क्वेश्चंस तो दो तीन क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा साथियों। उसके बाद यहां लास्ट के जो है ना, जैसे इकाई छह हो गया, इकाई सात हो गया, यहां से ये दोनों इकाई सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। यहां से और तीसरा भी, मतलब छह सात आठ, इन तीन इकाई को सबसे ज्यादा पढ़ें। पर्यावरण में इन तीन जो इकाई है उसको सबसे ज्यादा आपको पढ़ना है, क्योंकि इन तीनों इकाइयों से ही सर्वाधिक प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। ठीक है, बात करूं यहां पर मैं कंप्यूटर की, तो कंप्यूटर के उपयोग को आप एक बार याद रख लें। इनपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस की जो जानकारी है, प्रिंटर के प्रकार, उनको भी याद रखें। ऑपरेटिंग सिस्टम ये भी यहां से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, MS Office, MS Excel, MS PowerPoint, internet के बारे में भी याद रखें। नई नई आजकल वायरस, एंटीवायरस आ रहे हैं, उसको भी आप याद रखें। यहां पर देखिए अपडेटेड पूछते हैं भाई, पेपर में आपके नए नए एंटीवायरस, वायरस, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन जिसे बोलते हैं ना, <coughs> तो नए नए एप्लीकेशंस के बारे में यहां पर पूछ देते हैं आपका, और प्रश्न ऐसे ही आता है कंप्यूटर में भाई। तो इसलिए मैं चाहूंगा इन तमाम बिंदुओं पर ज्यादा फोकस करें। ऑडियो वीडियो टेक्स्ट के कैसे उपयोग करते हैं, देखिए यहाँ मल्टीमीडिया से जुड़ा, इनमें से कौन सा मल्टीमीडिया के अंतर्गत आता है, इस तरह से पूछ सकते हैं। तो ऑडियो वीडियो सभी ये मल्टीमीडिया है ना भाई। सीडी और डीवीडी के बारे में आप पढ़ेंगे अच्छे से, इनके स्टोरेज के बारे में, इसके क्षमता के बारे में पढ़ लेंगे भाई। सीडी की क्षमता कितनी है, डीवीडी की क्षमता कितनी है, ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस आपका बनेंगे। गूगल, अल्ताविस्ता, यूट्यूब, इन सब के सर्च इंजन जो है उसके बारे में तो आपको जानना बेहद जरूरी है। साथ ही साथ कौन से सर्च इंजन का आविष्कार किसने किया ये भी आप जान लेंगे भाई। <coughs> कभी-कभी होता क्या है, आपके पाठ्यक्रम में नहीं है लेकिन आ जाता है, हम बोलते हैं सिलेबस से बाहर का है, लेकिन यहां पर कंप्यूटर की जानकारी बोलता है भाई, तो सिलेबस से बाहर भी पूछ देते हैं, लेकिन वो बाहर नहीं होता, वो कंप्यूटर से जुड़ा हुआ ही होता है। ठीक है, लगता हमें बाहर का है, तो ये चीजें हैं।
बात करूं मैं यहां पर साथियों सामान्य ज्ञान की, ठीक है, मैं चर्चा कर रहा हूं यहां सामान्य ज्ञान की, तो हजारों क्या मैं लाखों साथियों की मैं बात करता हूं। यहां पर 10 नंबर का जीके है, जरूरत से ज्यादा मेहनत भी नहीं करना है। उस टॉपिक को आप पर आपको ज्यादा ध्यान देना है जिसमें ज्यादा अंक हैं, जिस टॉपिक से। अगर मैं बात करूं समा, आ, बात करूं मैं जनरल नॉलेज की, तो बिल्कुल आपको ज्यादा डीप यहां पर सिर्फ 10 नंबर की पढ़ाई को आपको ज्यादा टाइम भी नहीं देना है भाई, ठीक है। बेसिक इंफॉर्मेशन रखिए, ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है इसमें, पढ़िए तो अच्छे से लेकिन समय कम दीजिए, ठीक है। सिर्फ 10 नंबर के लिए आप 10-10 दिन पढ़ रहे हो तो अन्य विषय आपका पिछड़ जाएगा। तो ये तो रहा रणनीति कि आपको कितने दिनों में पढ़ना है, कौन से विषयों को कितना दिन लेना है, कौन-कौन से बिंदुओं पर ज्यादा फोकस करना है, किस टॉपिक से ज्यादा प्रश्न बनेगा उसको आपको ज्यादा कैसे पढ़ना है। ये तमाम जो चीजें हैं आपके लिए महत्वपूर्ण है साथियों, जो कि जरूरी है। ऐसी रणनीति मैं अपने लिए बनाया था जब मैं शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहा था, इसलिए मैं आपको भी यही सजेस्ट करता हूं कि हमेशा एक सही रणनीति के साथ सही दिशा में यदि मेहनत किया जाए तो उसका सकारात्मक परिणाम मिलता है। साथियों, एक महीने का समय कम हो जाता है, कभी आप ऐसा ना समझें, क्योंकि आपने पिछले 6 माह को खोया है। इसलिए मैं जब भी वीडियो बनाता था आपको बार-बार कहता था कि पढ़ते रहो, पढ़ना बंद करोगे लटक जाओगे। और जिसने पढ़ना बंद किया है वही आज चिंता में डूबे हुए हैं। वो तो दो-दो तीन-तीन दिन पुस्तक कभी नहीं खोले हैं इसी चिंता में कि क्या कर पाऊंगा। ऐसा नहीं है, समय कम है, तैयारी ज्यादा कीजिए। जो स्टूडेंट 4 घंटे पढ़ते थे अब वो 8 घंटा पढ़े। अपनी स्पीड, अपनी प्रिपरेशन डबल कर दीजिए अगर आपको सफल होना है। साथियों, बस इसी शुभकामनाओं के साथ कि आप अपनी तैयार-, तैयारी जो है आज से ही करें, इसी रणनीति से करें, बेहतर तरीके से करें। इसी शुभकामनाओं के साथ विमल सर को इजाजत दीजिए। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।